आपके घर के अंदर दिवार पे लगी हुई घड़ी, क्लॉक, यू तो आपको समय बताती है, लेकिन हम ये भी कह सकते हैं, ये आपको समय भी बताती है और आपका समय भी बताती है, वो कैसे? क्योंकि ये क्लॉक, अगर वास्तू के नेमों के अनुसार लगी है, फिर तो ये आपका जो समय चल रहा है, उसको संवारेगी, लेकिन अगर ये वास्तू के नेमों के अंदेखी करके लगी हुई है, वास्तू के नेमों के विपरीत लगी हुई है, तो ये आपके समय को बिग बड़ेंगे, खाली घड़ी ही नहीं, आप देखिए आपके घर के अंदर जो आपके ड्रेसिंग रूम में शीशा लगा हुआ है, आप चेहरा देखने के लिए यूज करते हैं, आपके वाश बेसीन पे जो शीशा लगा हुआ है, अगर ये भी वास्तू के नियमों के अंदे जो हैं spoil होनी शुरू हो जाती है घर का dust bean घर का dust bean जो है हम घर का garbage फैंकने के लिए यूज़ करते हैं लेकिन dust bean जो है ना ये भी अगर वास्तु के नियमों के अंदेखी की जाये ना तो ये आपके पैसे को garbage में डाल सकता है आपके घर की बरकत को garbage में डाल सकता है तो आज के वीडियो में हम यही चर्चा करने वाले हैं कि घर की जो wall clock हैं यहाँ पे वास्तु के कौन से नियम लागू होंगे आपके घर का जो सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्रिपया सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन दबाना न भूलिएगा जो वाल क्लोग होती है ये बहुत ही ज्यादा loud statement है समय को लेके क्यों ये wrist watch नहीं है जिसमें केबल आप ही समय देख पाएंगे ये वाल क्लोग घर के रहने वाले सबी लोग इसको access कर पाते हैं घर के आने वाला जो visitor है वो भी इसको access कर पाता है और वाल क्लोग जो है ना इसकी जो shape है और इसके अंदर का जो dial का रंग है ये दो तत्व हैं जो बहुत ज्यादा matter करेंगे चार दिशाएं होती है और चार ही उप दिशाएं टोटल आठ दिशाएं होती है चार दिशाएं कौन सी है north east west south और उप दिशाएं कौन सी है south east southwest north east north west ये चार दिशाएं जो हैं और चार उप दिशाएं इनको ध्यान रखिएगा और इसकी शेप और जो अंदर डायल का रंग है आपको इनके अनुसार लगाना है केवल इतना भरी ख्याल रखना है फिर देखेगा वाल कलो किस तरह से आपके घर के वास्तु में सहायक बनती है घर के इस्ट में आप रेक्टेंगुलर शेप की क्लॉक लगाईए यहां पे रेक्टेंगुलर शेप की क्लॉक जो है यह आपको दुनिया के साथ जोड़ेगी यहां पे रेक्टेंगुलर शेप की क्लॉक लगाने से आपका जो सोशल सरकल है यही आपकी तरक्की में आपकी सहायता करेगा लेकिन अगर गलती से यहाँ पे आपने round shape की clock लगा दी तो यही social circle अब आपके रास्ते का कांटा बन जाएगा यू तो देखने में context बहुत होंगे जुरूरत पढ़ने पे आपके साथ चलने वाला इंसान कोई नहीं होगा आप घर के पूर्व में white background वाली clock भी मत लगाईएगा आप घर के पूर्व में wooden background वाली हरे रंग की किसी भी shade की background वाली clock लगाईए और फिर देखिएगा कि किस तरह से जीवन में आपको समाज के थूत रक्की मिलती है south east की बात करें या south की बात करें इन दोनों जगा पे triangular shape की clock लगाईए triangular shape में background जो है yellow रख लीजिए background maroon रख लीजिए और फिर देखिएगा धन का प्रवाह भी कैसे बढ़ता है और फिर देखिएगा कि आपकी branding आपकी image कितनी मजबूत होती है और अगर हम बात करें आपके घर के south west area की यहाँ पे बिलकुल ही square shape की clock लगाईए और कोई shape यहाँ पे मत दीजेगा यहाँ पे येलो background में square shape की clock लगाईए और फिर देखिएगा जीवन में stability किस तरह से आती है और फिर देखिएगा आपको जो भी आता है अब वो धन में convert किस तरह से होता है और अगर बात करें west की यहाँ पे round shape की clock लगाईए यहाँ पे oval shape की clock लगाईए यहाँ पे white background यहाँ पे आप metallic background इस तरह की background वाली clocks लगा सकते हैं और अगर यह लगाएंगे न आप जो भी करेंगे आप वो profit में convert होगा आप जो भी करेंगे वो waste नहीं होगा आपके काम 99 पे आके नहीं रुकेंगे समय का चक्र यहाँ पे आपके कामों को finish करने में और उस काम से आपको profit देने में आपकी पूरी सहायता करेगा नौर्थ वेस्ट में आप round shape की clock लगा सकते हैं नौर्थ वेस्ट में आप rectangular shape की clock भी लगा सकते हैं और यहाँ पे यह जो clock हैं यह दोनों आपकी सहायता करेंगी आपके efforts को आपके जो भी कोशिश होती है उसको पूरी तरह से profit में convert करने के और अगर बात करें north area की आपके north area में आपको केवल और केवल rectangular shape की clock ही देनी है clocks में बस आपको इतने ही rules का ध्यान रखना है और एक और बात को याद रखिएगा clock में कभी भी blank जो clock आती है न artistic सी जो confusion create करती है वो मत करिएगा क्योंकि इससे क्या होगा art wise तो आप बहुत अच्छा कर लेंगे लेकिन इससे आपके समय का चक्र जो है वो आपके जीवन को confusion में बदल देगा तो clock जो है बड़ी legible होनी चाहिए और बिलकुल देखते ही time का सही सही अंदाजा देने वाली clock होनी चाहिए और अगर अब बात करें हम आपके mirrors की देखिए जो शीशा होता है ये water element होता है घर के south east में या घर के south में आप शीशा मत दीजिए क्योंकि यहाँ पे हम शीशा देंगे तो यहाँ पे ये शीशा जो है आपके जीवन में पैसे की या मान रिजज़त की कमी लेके आएगा अब suppose करिए आपका dressing room ही south में है या आपका wash vision ही उसे इसे area में है के south east यहाँ south के बीच में तो शीशा तो वहाँ पे लगेगा तब क्या किया जाए तब कुछ ऐसा arrangement करिए कि usage के बाद उस शीशे को ढख दिया जाए केवल इतना भर करिएगा और बाकी घर के किसी भी कोने मे शीशा लगाईए यह आपकी image को समाज में मजबूत ही करेगा लेकिन south east से लेके south के बीच में यथा संभव कोशिश करिएगा शीशा न लगा हो और dustbin यह एक बहुत ही important विशे है dustbin में कई बार क्या होता है कि घर के gate के पास होती है यहाँ आपके lobby area में होती है या किसी ऐसी जगा बे होती है जिसको change करना संभव नहीं होता है आप एक चीज याद रखेगा पंच तत्वों में जो कूड़ेदान है यह पृत्वी element है तो आपको पीले रंग की टाइल या beige color मिट्टे के रंग की टाइल या मिट्टे के रंग का एक matte बस dustbin के नीचे रखते ना है आपके घर में कहीं भी dustbin पड़ी होगी अब ये dustbin आपके घर के वास्तू की energy को खराब नहीं करेगी अब ये जो dustbin है ये आपके केवल garbage को ही dispose करने का काम करेगी आपके घर की कोई भी अच्छी उर्जा इस dustbin के थूँ डिस्पोजों नहीं होगी तो दोस्तों चाहे clock हो चाहे mirror हो और चाहे हो dustbin अगर आप वास्तू के इन सरल नियमों का ख्याल रखेंगे न तो यकीन मानिए ये चीज़े ना के वैल आपके घर के वास्तू का सही करेंगी बलके इसकी energy के through आपका जीवन भी जो है ये बहुत ही चुस्त दुरुस्त होग तो चले बहुत जल्द मिलते हैं नई टॉपिक एक नई विशे के साथ अपना कूब ध्यान रखेगा नमस्कार